Hello guys, welcome back to my channel. मैं Neelam Sharma, hair and makeup artist. कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। फिर से मैं आप लोग के लिए एक ब्राइडल की वीडियो लेकर आई हूँ जो रियल ब्राइडल है। और आपने अगर मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो कर रखा होगा तो ज़रूर ये वीडियो आपने देखी होगी। और इसकी लिपस्टिक वीडियो पे तो गाइस 10 मिलियन पार हो चुके हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आपको लिपस्टिक शेड भी देखना है कि किस तरह से मैंने अप्लाई करा है, किस तरह से उसे ओम्ब्रे लिप्स को मैंने क्रिएट करा है। तो आइएगा चलते अपनी वीडियो की तरफ। और मुझे इंस्टाग्राम पे आप पोस्ट भी ज़रूर डालिएगा मेंशन करके कि आपको मेरी वीडियो जो वो कैसी लगी और जो भी आप सीखते हो उसके बारे में। तो मैं वो इंस्टाग्राम पे स्टोरी भी आप लोगों के साथ लगाऊंगी जो भी आप मेंशन करोगे। तो जो मेरी क्लाइंट जो थी उनकी जो स्किन थी उनकी पिंपल वाली स्किन थी, जो पिंपल्स जो उनके हमने फेशियल के थ्रू थोड़े कम कर दिए थे। आपको स्किन दिखाई दे ही रही होगी। मैंने उनकी स्किन क्लीन करी थी। Then मैं यहाँ पे टोनर यूज़ कर रही हूँ और टोनर लगाने के बाद में आपको 10 सेकेंड तक वेट करना है। उसके बाद में आपको याद रखना है कभी भी आप पिंपल स्किन पे वर्क कर रहे हो तो हमेशा आपको वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है। पिंपल वाली स्किन पर, एक्ने वाली स्किन पर, वहाँ आपको ऑयली बेस्ड मॉइस्चराइज़र यूज़ नहीं करना है। इसके बाद मैं यहाँ पे जो आइज़ makeup आज क्रिएट करके बताने वाली हूँ गाइज़, वो आप नॉर्मल भी आप यूज़ कर सकते हो विदाउट ग्लिटर। आप सूट के साथ भी कैरी कर सकते हो, साड़ी के साथ भी कैरी कर सकते हो, लहंगे के साथ भी कैरी कर सकते हो। तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा, then practice करिएगा वो आइज़ क्रिएट करने की। और अगर आप कंटिन्यू प्रैक्टिस करते हो तो गाइज़ आप 100% ना सीख पाओगे मैं किस तरह से आइज़ makeup कर रही हूँ, किस तरह से आपको ब्लेंड करना चाहिए। और बहुत सॉफ्ट सी आइज़ makeup है आप जो मैं करने वाली हूँ, ज़्यादा मेरी हार्ड आइज़ makeup नहीं है। वो सॉफ्ट इसलिए क्योंकि आजकल ना ब्राइड भी ये चाहती हैं सिंपल उन्हें लुक क्रिएट हो, एक खूबसूरत सा लुक क्रिएट हो। तो इसलिए आज जो मैंने आइज़ दी हैं वो बहुत सिंपल सी क्रिएट करी हैं। और बहुत दिन बाद मैं गाइज़ आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ, तो उसके लिए सो सॉरी यार, क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है हमें भी सलून में ना, तो इसलिए बहुत टाइम बाद मेरी वीडियो आ रही है। यहाँ जब भी आप आइज़ makeup करते हो हमेशा जब वर्क करो तो आप लाइट आई शेडो से ही वर्क करो। यहाँ जो मैं आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ वो मॉर्फे की कर रही हूँ। और आप देख सकते हो मैंने सबसे पहले एक लाइट शेड को ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंडिंग जितनी अच्छी होगी आपका आइज़ makeup उतना ही बेस्ट होने वाला है। और मैं लाइट स्मोकी आइज़ कर रही हूँ विथ ग्लिटर के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक लाइट कलर को ब्लेंड कर लिया था। Then यहाँ पे मैं काजल यूज़ कर रही हूँ। काजल आप अगर जेल काजल है आपके पास में वो भी आप यूज़ कर सकते हो। Then देख सकते हो मैंने वो ब्लेंड करा है और एक हल्की सी लाइन क्रिएट करी थी। और उसके बाद में एक फ्लैट ब्रश से हमने उसको काजल को जो है वो ब्लेंड करा था ऊपर की साइड। ब्लेंड करने के बाद में हम एक डार्क कलर से उसे फिर से ब्लेंड करेंगे, डार्क ब्राउन कलर से। तो आप जो भी कलर यूज़ करना चाहते हो वो कलर यूज़ कर सकते हो। और ब्राउन जो कलर है वो हमारा ऐसा कलर है कि आप कोई भी कलर की ड्रेस पहने हो तो सबके साथ ये क्रिएट कर सकते हो। और एक नॉर्मल आइज़ makeup मैं बता रही हूँ गाइस, आप प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा और आप भी अच्छे से कर सकते हो। अगर आपको नहीं समझ आता है तो दोबारा से मेरी वीडियो को देखिएगा और देखने के बाद में दोबारा से प्रैक्टिस करिएगा तो आप अच्छे से कर पाओगे। आप देख सकते हो मैंने एक डार्क ब्राउन कलर लिया था और उसे ब्लैक कलर के साथ में मर्ज करके ऊपर की साइड को मैंने हल्का हल्का करा है। Then यहाँ पे मैं ग्लू यूज़ कर रही थी, PAC brand का ग्लू के साथ मैं ग्लिटर अप्लाई कर रही थी, क्योंकि जो ब्राइड्स होती हैं वो हमारी ग्लिटर या पिगमेंट उन्हें चाहिए ही चाहिए, तो वरना बहुत सूना सूना लगता है फेस पे इतना लाइट makeup ना। तो अगर आप नॉर्मली भी करना चाहते हो तो विदाउट ग्लिटर या पिगमेंट के विदाउट भी आप कर सकते हो। और ये आइज़ makeup ऐसा आइज़ makeup है, अभी ट्रेंडिंग में भी है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो जो मैंने ग्लिटर अप्लाई करा था वो नीचे की तरफ फेस पे थोड़ा सा आ गया था, उसे टिश्यू पेपर की हेल्प से उसे रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद मैं यहाँ पे फिर से PAC का moisturiser, water based moisturiser use कर रही हूँ। और यूज़ करने के बाद में उसे अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब करें। स्किन में एब्जॉर्ब करने के बाद में उसके बाद आपका जो makeup है वो कंटिन्यू रहेगा। मैंने जो उनको लेसेस थे वो पहले ही अप्लाई कर दिए थे और ग्रे कलर के मेरे लेसेस थे, सॉरी लेंस थे। और उसके बाद में हम यहाँ मॉइस्चराइज़र जो है वो एब्जॉर्ब करा दिया था। Then यहाँ पे मैं इन्फ्लूज़ यूज़ कर रही हूँ, वो यूज़ कर रही हूँ PAC brand का, क्योंकि हमारे जो क्लाइंट के ना वो नींद ना होने की वजह से ना लेयर्स पड़ जाती हैं, वो स्वेलिंग जैसा हो जाता है, तो वो एक हद तक जो है रिमूव हो जाता है। इसलिए लेयर ना पड़े जब आप भी लूज़ पाउडर यूज़ करते हैं, क्योंकि बेस की लेयर, कंसीलर की लेयर, बहुत सारी लेयर्स हो जाती हैं और वहाँ लेयर्स पे स्ट्रेच ना हो, इसलिए हम यहाँ पे इन्फ्लूज यूज़ कर रहे थे। Then यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मैक की स्ट्रो क्रीम, और मैक की स्ट्रो क्रीम मेरी फेवरेट चीज़ है। मैं कोई भी ब्राइड्स हो, मैं विदाउट स्ट्रो क्रीम काम नहीं करती हूँ। और जो मैं makeup आपको बता रही हूँ वो मेरी रियल ब्राइडल थी। और इसके बाद में हम देखिएगा बेस यूज़ कर रहे हैं, वो भी क्रायोलान डर्मा का, और आप देख सकते हो उनकी स्किन टोन से मिलता हुआ ही मैं यूज़ कर रही थी। और उसका शेड था DFD, और उसे यूज़ करने के बाद में ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से आपको ब्लेंड करना है। यहाँ आप देख सकते हो जो मैंने प्रोडक्ट यूज़ करा है वो ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ नहीं करा है, क्योंकि आप ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करते हो तो ब्राइडल के फेस पे ना लेयर बाई लेयर चढ़ती हुई जाती है। तो हमेशा आप कम प्रोडक्ट यूज़ करें, ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ ना करें। इसके बाद में आज मैं बहुत अलग से आपको bridal makeup जो है वो बिल्कुल टेक्निक अलग बताने वाली हूँ। यहाँ देखिएगा मैक का शेड जो है वो मैं उनकी स्किन टोन से एक टोन डार्क ही ले रही हूँ, और जिसका शेड है मेरे मैक का NC35, ठीक है, वो ब्लेंड करना है, क्योंकि आज मुझे टेक्निक बिल्कुल ही चेंज करनी थी, क्योंकि मैं सोच रही थी कि आप लोग को लिए भी मैं कुछ नया लेकर आऊँ, तो इसलिए मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से वो प्रोडक्ट जो लगाया था मैक का फाउंडेशन, और उसे मैं ब्लेंड कर रही हूँ। आप देख सकते हो उनकी स्किन में एकदम ऐसा ही लग रहा है जैसे उनकी स्किन का कलर है सेम वैसा ही हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने शेड ही डार्क शेड लिया था। हमेशा क्या होता है ना कि मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं कि बहुत लाइट फाउंडेशन यूज़ कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिर्फ टेक्निक आनी चाहिए और वर्क इतने अच्छे से करो कि फाइनल जो लुक है वो बहुत अच्छे से फिनिशिंग लुक क्रिएट हो, ठीक है। इस चीज़ पे फोकस आपका प्रॉपर रहना चाहिए। यहाँ भी मैंने देख सकते हो कि जो फाउंडेशन लिया था उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा नहीं ली थी और उसे अच्छे से आपको ब्लेंड करना है। मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि ब्लेंडिंग आपकी अच्छी होनी बहुत ज़रूरी है। अगर ब्लेंडिंग अच्छी होगी तो उनका जो makeup है वो बहुत अच्छे से निकल कर आएगा। और देखिएगा नेक भी मैं साथ के साथ कवर कर रही हूँ, नेक भी आपको अच्छे से कवर करनी है। और जो मैंने फेस पर शेड लगाया था मैक का NC35, then वो ही मैं नेक पर यूज़ कर रही हूँ और उसे भी आप अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर के ऐप से ब्लेंड कर लें। यहाँ मैंने जो ब्यूटी ब्लेंडर लिया है वो PAC brand का ही है। Then मैंने ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ नहीं करा था, वेट ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करा था। ये हमेशा आप याद रखें, क्योंकि अगर आप ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हो तो सारा प्रोडक्ट जो है वो आपके ब्यूटी ब्लेंडर में ही एब्जॉर्ब हो जाता है। तो हमेशा आपको वेट ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ करना है। यहाँ पे देख सकते हो हाईलाइट पॉइंट जो आज मैं करने वाली हूँ वो भी मैं फाउंडेशन से ही कर रही हूँ। यहाँ मैंने शॉपरल का शेड लिया था फेयर टोन में, then मैंने मैक का जो NC35 था वो ही यूज़ करा है। और यहाँ पे मैं हाईलाइट पॉइंट दे रही हूँ दोनों को मिक्स करने के बाद में, और वो यूज़ कर रही हूँ। और जहाँ जहाँ हमारे हाईलाइट पॉइंट होते हैं मैं वहीं वहीं यूज़ कर रही हूँ। आप देख सकते हो कि हम किस तरह से क्लाइंट का जो फेस है उसके स्ट्रक्चर चेंज कर सकते हैं। हाईलाइट पॉइंट हमारा होता है नोज़ी के ऊपर होता है, फोरहेड पे होता है, अंडर आई के नीचे होता है, then lips के अराउंड होता है, ठीक है। क्योंकि ये 3D makeup के लिए ही हम ये यूज़ करते हैं कि जब पिक्स आएँ तो वो चारों तरफ से हमारा सेम दिखाई दे, तो इसलिए हमें ये हाईलाइट पॉइंट यूज़ करना ज़रूरी होता है। तो आप जहां आप प्रोडक्ट अप्लाई कर रहे हो then वहीं आपको ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी होता है। और अच्छे से आप ब्लेंड करें और ब्लेंड करने के बाद में तभी आप पाउडर से लॉक करें। Then मैंने एक और चीज़ यहाँ पे आपको बताई है, आपके पास कोई भी प्रोडक्ट हो, अगर आपके पास में करेक्टर नहीं है तो आप कंसीलर से भी makeup कर सकते हो। वो भी मैं वीडियोस जल्द आपको लिए लेकर आऊँगी। और देख सकते हो कि यहाँ पे अगर आप कंसीलर यूज़ नहीं कर रहे हो तो दो फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने वीडियो बहुत ज़्यादा जूम करके आपको दिखाने की कोशिश करी है कि जिससे आपको अच्छे से दिखाई दे और आप बहुत कुछ सीख पाएँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरह से ब्लेंड करा। ब्लेंडिंग होने के बाद में पैचेस बिल्कुल भी नहीं पड़ रहे हैं। यहाँ पे मैंने आइब्रेरी शेड लिया है फॉरएवर 52 का, और वो सिर्फ मैंने हल्का हल्का दिया है हाईलाइट पॉइंट पे, और मुझे लग रहा था कि हल्का सा थोड़ा सी कमी है तो इसलिए मैंने आइब्रेरी शेड यूज़ करा था। और मैंने सिर्फ हाईलाइट पॉइंट दिए हैं, then all over face पे NC35 MAC का ही यूज़ करा है। सिर्फ आपको हाईलाइट पॉइंट पे गौर ज़्यादा देना है।
आज जो मेरी टेक्निक है makeup करने की वो बिल्कुल ही डिफरेंट है, तो आप मुझे comment भी ज़रूर करिएगा कि आपको makeup कैसा लगा और वीडियो के लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज लिपस्टिक का देखना है आपको कि मैं किस तरह से क्या क्या अप्लाई करती हूँ और किस तरह से आपको प्रॉपर दिखाऊंगी, तो वो इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। Then अगर आप किसी कारणवश अगर वीडियो नहीं देख पा रहे हो तो लाइक करके रख लीजिएगा, then उसे बाद में भी आप देख सकते हो। और अगर मेरी पिछली वीडियोस आप लोगों ने देखी हो तो उससे जो ये वाला लुक है बिल्कुल डिफरेंट है, आप देख सकते हो मेरा ये हो चुका था। Then यहाँ पे हम अपने makeup को लॉक कर रहे हैं। लॉक में अगर आप देखो कि मैं पाउडर बहुत ज़्यादा लगा रही हूँ तो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि शायद पाउडरी makeup लगे, मुझे पाउडरी makeup बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और अगर ज़्यादा पाउडर लग जाता है ना तो वो एग्ज़िट हो जाता है, वो रिमूव हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि हमने लेयर बाई लेयर बहुत सारा लूज़ पाउडर लगा दिया then वो निकलेगा नहीं या पाउडरी makeup लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप उसे डस्ट भी कर देंगे बाद में। तो आप देख सकते हो मैंने जहाँ जहाँ हाईलाइट पॉइंट थे वहीं वहीं मैं लूज़ पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। और अच्छे से आपको अपना makeup जो है वो अच्छे से लॉक करना है। Then lock करने के बाद में यहाँ आज मैं बहुत कुछ चेंज करा है, तो इसलिए कि वीडियो को देखते रहिएगा, ज़रूर देखते रहिएगा। Then loose powder जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो क्रायलॉन का ही कर रही हूँ। आपको टेक्निक बहुत अच्छे से आनी बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि आपके सारा कुछ ब्रांड ही होना चाहिए, आपको टेक्निक भी अच्छी होनी बहुत ज़रूरी होती है, हमेशा ध्यान रखना। और देखिएगा मैंने सारा फेस जो है वो लॉक कर दिया। Then नेक को भी आपको साथ के साथ लॉक करना है, क्योंकि makeup जितने अच्छे से लॉक होगा, क्योंकि ये हमारा समर का makeup है, तो समर का makeup अगर आप एसी में नहीं रहते हो तो थोड़ा सा लगता है कि आपका makeup निकल सकता है, वरना अगर आप विंटर के हो 25 घंटे तक ना आपका makeup कहीं नहीं जाने वाला है। हमेशा याद रखना, ज़्यादा समर का makeup भी नहीं है, पर अगर आप कंटिन्यू आप गर्मी में रहते हो, पसीने आपको मॉइस्चर अंदर से आ रहा है, तो आपका हो सकता है कि makeup थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाए। और बाई चांस अगर आपका makeup लग रहा है आपको कि जा रहा है, तो आप दोबारा से इसी में आ जाओ, वो makeup स्किन में वहीं की वहीं सेट हो जाएगा। हमेशा याद रखो कि उसे टिश्यू पेपर से आपको डैप डैप नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको पसीने अंदर से आ रहे हैं, हमारा जो makeup होता है वो वाटर प्रूफ नहीं होता है यार, वो अंदर से अगर आपके पसीने आ रहे हैं तो वो कहाँ तक makeup टिकेगा ना, वो प्रॉब्लम हो ही जाती है। Then यहाँ देखिएगा मैं ब्राउन्जर से ही मैंने लिक्विड प्रोडक्ट यूज़ नहीं करा था, पाउडर फॉर्म से ही मैंने यहाँ पे नोज़ी को थोड़ा सा शार्प करा था। Then मैं यहाँ पे फेस पे कोई भी कॉन्टोरिंग पार्ट आज देने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मुझे उनके फेस पे थोड़ा सा चिक जो थे वो थोड़े कम थे, तो इसलिए ब्लशर जो मैंने यूज़ करा है वो भर भर के यूज़ करने वाली हूँ। सिर्फ नोज़ी को मैंने करा था, then थोड़ा सा फोरहेड करा था ब्रॉन्ज़र से, ठीक है। ज़्यादा आज मैंने ब्रॉन्ज़र नहीं यूज़ करा था। ज़रूरी नहीं है कि हर क्लाइंट को आप ब्रॉन्ज़र अप्लाई करो। और मैं जो भी आपको वर्क दिखाती हूँ वो रियल वर्क ही दिखाती हूँ। यहाँ जो मैं ब्लशर यूज़ कर रही हूँ वो शॉपरल का यूज़ कर रही हूँ और पिंक शेड यूज़ कर रही हूँ। और आप देख सकते हो कि उनके ब्लशर लगने के बाद में कितना खूबसूरत लग रहा है गाइस। तब तक आपका जो makeup है ना, जब तक चार चांद makeup में नहीं लगते हैं, जब तक आपकी लिपस्टिक नहीं लगती है, ठीक है। हमेशा याद रखना, जब तक makeup कंप्लीट नहीं होता तो ऐसे ही लगता है कि शायद ज़्यादा वाइट हो गया, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जब ऑल ओवर makeup कंप्लीट हो जाता है तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। ब्लशर मैंने यहाँ भर भर के दिया है क्योंकि मुझे ब्लशर स्पेशली बहुत पसंद है। अगर क्लाइंट को पसंद नहीं है तो आप ब्लशर ना दें। और ब्लशर लगाने के बाद में यहाँ मैं सेट करूँगी makeup को makeup फिक्सर से। और आप देख सकते हो कि आपको makeup पाउडरी लग रहा है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा है मेरा makeup पाउडरी। और जितना भी पाउडर मेरा था वो मैंने ब्रश की हेल्प से डस्ट ऑफ कर दिया था, तो रिमूव कर दिया था। और उसके बाद में आप उसे makeup को सेट करें जब आप पाउडर को रिमूव कर दें। Then देख सकते हो यहाँ पे मैं PAC brand का जो है वो सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही थी। उसके बाद में ही मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही थी, वो इसलिए क्योंकि मेरा हाइलाइटर जो है वो पॉप आउट होकर अच्छे से इन्हेंस होके दिखाई देता है अगर आप पहले ही सेटिंग पाउडर यूज़ कर लेते हो तो। आप देख सकते हो कितने अच्छे से जो है वो हाइलाइटर पॉइंट दिखाई दे रहे हैं। और हाईलाइट पॉइंट करने के लिए अभी भी बहुत कुछ बाकी है, आपके आइज़ के नीचे का रह गया, लोअर लेस लाइन का, आपकी लिपस्टिक रह गई है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि एक एक पॉइंट अगर आप अच्छे से देखोगे तो हो सकता है कि आप अच्छे से सीख पाओ। बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो मेरे एकेडमी में आके क्लासेस नहीं ले पाते हैं, तो आप देखकर भी बहुत कुछ सीख सकते हो। यहाँ मैं PAC brand का ही आईब्रो डिफाइन कर रही हूँ और आप देख सकते हो मैंने जूम कर दी थी वीडियो को कि मैं कितने अच्छे से आईब्रो को डिफाइन कर रही हूँ। और आप देख सकते हो शेप कितने अच्छे से दिए, मैंने कोई डार्कर शेड यूज़ नहीं करा था। मैंने हमेशा मैं एक ही शेड यूज़ करती हूँ ज़्यादातर सबके ऊपर, जो मेरा ब्राउन शेड है। और ये लिक्विड फॉर्म में है और कितने अच्छे से आपको आईब्रो दिखानी है। आप ब्लैक हमेशा अवॉइड करें क्योंकि ब्लैक स्पेशली बहुत ज़्यादा फिर ऑल ओवर फेस पे आपको सिर्फ आईब्रो ही दिखाई देंगी, तो इसलिए आप हमेशा ब्लैक को अवॉइड करें, ब्राउन की तरफ जाएं। चाहे आप पाउडर फॉर्म से यूज़ कर रहे हो, चाहे आप जेल फॉर्म यूज़ कर रहे हो, पर ब्राउन की तरफ जाएं। सिर्फ ब्राउन में आप डार्क ब्राउन, लाइट ब्राउन इस तरह यूज़ कर सकते हो, then black use ना करो तो ज़्यादा बेटर है। आप मेरी जितनी भी ब्राइड्स हैं उनमें आप देखोगे कि मैं ब्लैक यूज़ बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। या मैं ब्रो लाइन पर हाईलाइट पॉइंट दे रही थी और वो हाईलाइट पॉइंट देने के बाद में जो आइज़ का जो गैप होता है ना वो ब्रॉड दिखाई देता है।
यहाँ देखिएगा, यहाँ मैं स्पेशल एक पार्ट यूज़ कर रही थी कि टिंट यूज़ कर रही थी, लिप इंजेक्शन जो है फेस टू फेस का, वो मैंने पहले इसलिए अप्लाई कर दिया था क्योंकि उससे जो लिप्स हैं ना हमारे थोड़े से ब्रॉड हो जाते हैं। तो मैंने इसके बाद में आइज़ makeup कंप्लीट करी थी, then उसके बाद ही मैंने लिपस्टिक लगाना स्टार्ट करा था। तो उससे क्या थोड़े से जो आपके लिप्स हैं अगर छोटे हैं तो थोड़े से ब्रॉड हो जाते हैं। Then यहाँ पे मैं लाइटर शेड जैसे हमने आइज़ के ऊपर यूज़ करा था वैसे ही मैं एक लाइटर शेड यूज़ कर रही हूँ। Then lighter shade के नीचे फिर मैं ब्लैक जो है वो पाउडर फॉर्म से ही यूज़ करूँगी, लिक्विड फॉर्म यूज़ नहीं करूँगी। जो मॉर्फे की पैलेट है उसका जो ब्लैक कलर है वो इतना अच्छा ब्लैक कलर है ना कि मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकती, बहुत ही अच्छा है। अगर कुछ कुछ चीज़ें ना ब्रांड की हों, मैं पहले दूसरी यूज़ कर रही थी, बहुत सारी हैं मेरे पास में, पर जो मैं ये वाला जो ब्लैक कलर है ना बहुत ही अच्छा ब्लैक कलर है। और देखिएगा कितना अच्छे से लुक क्रिएट हो रहा है और हमारी जो क्लाइंट की आइज़ हैं वो ब्रॉड दिखाई दे रही हैं। अगर मैंने डीप जो है वो ब्लैक कलर का काजल, सॉरी जो पाउडर फॉर्म में था वो अप्लाई करा था, आप देख सकते हो उनकी आइज़ जो है वो ब्रॉड दिखाई दे रही हैं। या मैं आज वाइट काजल यूज़ करने वाली नहीं हूँ, ब्लैक ही यूज़ करने वाली हूँ। अगर आप मेरी क्लास भी लेना चाहते हो तो आप मेरी एकेडमी में आके क्लास भी ज्वाइन कर सकते हो। और दोनों आइज़ पे जो है मेरा वो कंप्लीट हो गया है और लिप का शेड अभी भी बाकी है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और आप देख सकते हो इनर कॉर्नर की साइड में मैं ज़्यादा मतलब कि हैवी नहीं लगाया था, वहाँ से थोड़ा सा गैप करा था। अगर आप हैवी लगाओगे तो वो फिनिशिंग नहीं आएगी। एक एक पॉइंट को आप गौर से देखो कि मैं कहाँ पे ब्रश चला रही हूँ, कहाँ हमें प्रोडक्ट लगाना है, तो आप अच्छे से सीख पाओगे एक एक पॉइंट पे अगर ध्यान देते हो। या मैं यहाँ पे लेसेस जो है वो मैंने अप्लाई कर दिया था। और लेसेस को जो मेरी ग्लू है वो PAC brand की है, वो लॉन्ग टाइम तक स्टे रहती है, वो निकलती नहीं है। तो इसके बाद में हम लिपस्टिक यूज़ करने वाले हैं। आप देख सकते हो मैं यहाँ पे सबका ना तरीका अलग अलग होता है करने का, कोई लिप लाइनर से यूज़ करता है, कोई डायरेक्ट इस तरह से अप्लाई कर सकता है। वो आपका तरीका है कि आप किस तरह से करना चाहते हो। मुझे जैसे पसंद है मैं वैसे करती हूँ। यहाँ पे मैंने लिप शेड लिया था और
पहले मैं उसे आउटलाइन क्रिएट कर रही हूँ। Then outline create करने के बाद में मैं मिड में जो है रेड कलर यूज़ करूँगी। यहाँ जो मैंने यूज़ करा है वो मैरून कलर यूज़ करा है। Then mid में आप लाइट कलर यूज़ करोगे तभी ओमरे का इफेक्ट दिखाई देता है। और मैं जो ओमरे का इफेक्ट जो दिखाई दे रहा है ना वो ज़्यादा नहीं दिखाई देगा, मेरा सिर्फ हल्का दिखाई देगा। ऐसा नहीं कि रेड रेड बीच में आपका दिखाई दे। तो उसे ब्लेंड करना अच्छे से आपको आना चाहिए। आप देख सकते हो मैं किस तरह से लिप की शेप दे रही हूँ, क्योंकि स्पेशली मेरी इस लिप्स की वीडियो पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ हैं और बहुत ज़्यादा रिकमेंड भी आ रही थी कि आप लिप सेट की वीडियो क्रिएट करो, तो मैंने इंस्टा पे डाली हुई है और वहाँ मेरा इतना डीपली नहीं था। Then यहाँ पे मैंने डीपली से समझाने की कोशिश करी है।
तो आप देख सकते हो उसे मैंने ब्लेंड करा है ब्रश की हेल्प से और फिर उसे मैं फिंगर से भी उसे मैं डैप डैप करके उसे ब्लेंड करने वाली हूँ। आप देख सकते हो मेरा जो रेडिश है वो ज़्यादा नहीं दिखाई दे रहा है और कितना ओमरे जो लिफ्ट है, लिप्स ओमरे जो है वो कितने खूबसूरत लग रहे हैं। Then यहाँ पे मैं ग्लू अप्लाई कर रही हूँ, वो इसलिए ग्लू अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि प्रोडक्ट लगने के बाद में ना आपकी जो बिंदी है वो लॉन्ग टाइम स्टे नहीं करती है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लॉन्ग टाइम के लिए ये बिंदी ग्लू लगाया था जो लेसिस ग्लू था। Then यहाँ पे मस्कारा अप्लाई कर दिया है। ऑलमोस्ट जो मेरा makeup है वो कंप्लीट हो चुका है। इनर कॉर्नर में मैं यहाँ पे हाईलाइट पॉइंट यूज़ कर रही हूँ, जो मैंने फेस पे हाईलाइटर यूज़ करा था वही मैं इनर कॉर्नर में यूज़ कर रही हूँ। और मैंने वाटर लाइन पर ब्लैक कलर का काजल अप्लाई करा था, तो वो आज मैं वाइट बिल्कुल भी नहीं दे रही थी क्योंकि मुझे उनकी जो आइज़ हैं वो ब्लैक ही रखनी थी। तो आप देख सकते हो मेरा फाइनल लुक। I hope आपको मेरी जो वीडियो है वो अच्छी लगी होगी। Thank you so much watching this video. और मुझे comment भी करोगे किस तरह का वीडियोस आप देखना पसंद करते हो, किस तरह के प्रोडक्ट देखना पसंद करते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।